स्टूडेंट, आपने हमारे इस वीडियो पर क्लिक कर ही दिया है तो चलिए इस वीडियो से आपको क्या फ़ायदा होने वाला है बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताया जा रहा है जो कि आपके एग्ज़ाम में आने वाला है, ठीक है। तो आप जो है इस वीडियो को क्लिक कर दिए हैं तो आपका समझिए कि नंबर इंक्रीज हो गया, यानी बढ़ेगा ही बढ़ेगा। इस वीडियो में उतना अच्छा क्वेश्चन आपको मिलेगा जो कि आपके एग्ज़ाम में 100% आने की गारंटी है। तो चलिए यहाँ पे जो है आप लोग को सबसे पहले क्या करना है कि आज जो है हम लोग इससे पहले बहुत सारे वीडियो को जो है बहुत सारे क्वेश्चन पढ़ चुके हैं जो कि आपके स्क्रीन पे आ ही रहा होगा, ठीक है। ये सारे पिछले वीडियो में हो चुका है। यदि आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर जाके आप उस वीडियो को देखें। चलिए इस वीडियो का पहला क्वेश्चन जो है यहाँ पे आपको दिख रहा है, घात एक वाले बहुपद कहलाते हैं। तो ये क्वेश्चन देखिए ना कब कब पूछा है, 2016 के ए सेट में पूछा है और 2011 में भी पूछा है, उसके बाद आज तक नहीं पूछा है। तो जब आज तक नहीं पूछा है तो फिर क्यों नहीं पूछेगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है, ध्यान से इसको देखिएगा। जब भी घात एक हो किसी भी बहुपद का घात कितना हो, घात एक हो, तो समझ जाइए क्या कि वो रैखिक बहुपद है। क्या है? रैखिक बहुपद कहलाता है। क्या कहलाता है? रैखिक बहुपद। इतना ध्यान रखना है, यानी x के पावर भी अगर एक रहेगा तो क्या है, रैखिक बहुपद में है, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये सारे क्वेश्चन आपको कहीं नहीं मिलेगा, इसमें बहुत ज़्यादा जो है खोजने पर ये सारे क्वेश्चन मिलता है, ठीक है। तो अब दूसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, कह रहा है अगर चार घात होगा, चार घात वाले बहुपद कहलाते हैं। तो ये बताइए अगर एक था तो रैखिक बहुपद हुआ था, कितना था, घात एक था, कितना था, एक था तो रैखिक बहुपद था, ठीक है। अब कह रहा है चार, तो चार जब घात रहेगा तो कौन बहुपद कहलाएगा, तो जब चार घात रहेगा तो वो केवल बहुपद कहलाता है। क्या कहलाता है? बहुपद कहलाता है। अगर तीन घात रहेगा तो क्या कहलाएगा, और दो घात रहेगा, क्या चीज, दो घात तो द्विघात बहुपद, और तीन आप लोग जानते ही हैं त्रिघात बहुपद। अगर दो रहे, एक रहे तो रैखिक, और दो रहे तो द्विघात बहुपद, और तीन रहे तो त्रिघात बहुपद, और तीन से अधिक यानी चार रहे तो क्या होगा, केवल बहुपद होगा, केवल बहुपद होगा। इसको याद रखिएगा। इसमें से ये चारों जो बताए हैं इसमें से एक क्वेश्चन आपको समझिए कि छप गया है आपके एग्जाम में। चलिए अब अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी द्विघात बहुपद में, कह रहा है यदि किसी द्विघात बहुपद में एक्स स्क्वायर क्या कह रहा है, x square minus two x plus five के क्या मूल्य अल्फा इन अल्फा बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान होगा। तो अल्फा और बीटा का जब मान हम देखेंगे तो क्या होगा, तो यहाँ पे इससे पहले अगर कंसेप्ट वाला नहीं क्लियर किए हैं मेरा वीडियो तो जाके जरूर देखिए। चलिए इसमें हल्का सा समझा देते हैं कि जिससे आपको लगे कि हाँ कुछ समझ में आया। देखिए जैसे यहाँ पे क्वेश्चन में x square minus two x plus five दिया है, तो ये होता है आपका ए का वैल्यू, यहाँ पर वन छुपा हुआ है तो इसलिए ए, और ये होता है जो माइनस बी टू है तो ये माइन बी का वैल्यू होता है, और ये होता है आपका सी का वैल्यू, ठीक है। तो फॉर्मूला होता है अल्फा प्लस बीटा यानी क्या चीज, बहुपद का जो है योग यानी शून्यकों का योग बराबर होता है minus b by a, minus b by a. तो बी का वैल्यू कितना है, माइनस टू है, माइनस टू है तो माइनस एक पहले से है और माइनस आया तो माइनस टू बट्टा, और ए कौन है, वन है, तो वन नीचे लिखेंगे तो माइनस, देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो प्लस हो गया यानी टू बट्टा वन यानी आपका टू आ गया आंसर, बट्टा नीचे रहेगा। तो ऑप्शन बी क्या हो गया, सही हो गया इस क्वेश्चन का जवाब। तो ध्यान से देखिए, जब इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो जल्द से जल्द कोशिश कीजिएगा इसको बनाने के लिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे देखिए ये आ रहा है, कौन रैखिक बहुपद व्यंजक है। ऑप्शन ए दे दिया है आपके सामने, ऑप्शन बी दे दिया है और ऑप्शन सी दे दिया है और ऑप्शन डी दे दिया है। इसमें से आपको जो है सही जवाब कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है, ठीक है। ये क्वेश्चन देख लीजिए 2013 में पूछा हुआ है और इस बार भी ये क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन ध्यान से देख लीजिए एक बार। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, द्विघात बहुपद का सबसे व्यापक रूप है। देखिए ये 2011 में पूछा हुआ क्वेश्चन है और इस बार भी आने की चांस है, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है द्विघात बहुपद का सबसे व्यापक रूप है। तो व्यापक रूप आप लोग जानते हैं ना जी, नहीं देखे हैं मेरे कॉन्सेप्ट वाला, तो कॉन्सेप्ट वाला जाके पूरा क्लियर कीजिए ना, ज़्यादा लंबा वीडियो थोड़े है मेरा। अब यहाँ पे जो है देखिए a x square plus b x plus c है, ठीक है। आई कह रहा है त्रिघात, तो यहाँ पे घात कितना है, दो है, तो ये तो तीन होगा नहीं, तो त्रिघात नहीं है, यानी ऑप्शन ए गलत हो गया। ऑप्शन बी देखेंगे तो देखिए यहाँ पे भी x का वैल्यू फोर है, तो थ्री तो है नहीं, थ्री भी है तो यहाँ पे फोर से कम ही ना है, तो ये तो फोर वाला हो गया, बहुपद हो गया। तो फिर यहाँ पे थ्री नंबर सी में देखेंगे तो यहाँ पे थ्री है, त्रिघात बहुपद है, यहाँ पे दो भी है और यहाँ पे छुपा हुआ वन भी है, तो इसलिए ऑप्शन सी का हो गया सही जवाब हो गया इसका। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। और आपको जो भी दिक्कत हो रही है उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसे लगा है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।